हे गाइज आप आगाइन मुष्ट विलकम हैं मेरे सेकेंड चैनल पे टिक गेमिडिकी उपर जहांपे मैं आपके लेकर हाज राओं लेटिस्ट मीडियोई का पाइपोर्ट रोम लेकर तो चलिए देखते कि इसके अंदर को क्या कुछ नया देखने को मिलता है और क्या ये वीडियो प्रवाइट करूंगा ना तो उसका छोटा सा कुलू या उस रोम की डिटेल्स में आपको इस जो अभी रिव्यू होड़ी है उस वीडियो में बता दूंगा चाहि स्टार्टिंग पर या मेडियल में या फिर आपको एंड में परादा चल दाएगा कि नेक्ट कि रोम की किस डिवाइस की वीडियो आपको मिलने वाली है लो है तो स्टार्ट करते है अगर आपको अपने चैनल को ना की नारेics को कई ना फ accept करे ताकि दिक्सट टाईम jako में आपको मिल पाए था शहांपर देख पा हुए कि एक bapt को लिखाुए यहां पर आते थे का आते थे पाइप पर उस पर मचैनल डालेंगे और नए फीचर से उसके उपर आधे करेंगे ठीक है तो यहां पर गूगल कार्ट को मैंने इनेवल किया है जो कि कफी टाइम पहले यह फीचर आ गया था यहां पर यूज कर पाऊगे यह फिलाल यह एकसस नहीं हो पर आए क्योंकि इंट्रेनेट इनेक्शन में आफ रख रहता है और साजया सीम को मैंने बहार नि दिस्पले के अंदर आउसके निता अपको डिकवके मिलता है जो कि आप च्पीकम वाला देखनी को मिल जाते हैं नहीं होता है है लेकिन यह से वह में और लॉट राइट रहा होता है आप इंकमिंग कालिंग के लिए यह फीचर्स अप्लाई नहीं होता है जो कि सिर्फ रहे हमारे चाइना रोम के लिए देखनी को मिलता है ग्लोवल और पॉट्रों में यह दिखाई नहीं देता है अब यह रहा आपके सामने नया लेटेस्ट चेंज जो कि इस अपडेट करने उसार हुआ है तो फर्स आपको यहाँ पर रेगुलर और एप ड्रोर टेखने को मिली जाता है अगर आप यहाँ पर एप ड्रोर को इनेवल कर देते हो तो उसके बाद आपको एक नया उप्सन आता है एप ड्रोर का जिसमें आप स्केल को चेंज कर पाएंगे स्क्रॉल बार को जैसे के और इजेट और बैग्राउंड का इसा करना है वह भी आप चेंज कर सकते हो जो कि हमें पोको लांचर में देखने को मिलता था उसकार इस ओप्सन में एड किया गया है ग्लोबल सर्च जो कि डिफॉल्ट है और सर्च बार है तो अगर आप रखते हो तो स्वाइप आप आपको देखने को मिलेगा आपको गूगल का जो सर्च बार है वह इनेवल हो जाएगा कुछ इस तरीके से ठीक है तो इसके लिए आपको यह इनेवल करना परता है और यहां पर सर्च बार को भी आपको रखना परता है डिफॉल्ट से गूगल तब जाके आप गूगल है जो यहां पे इनेवल हो जागा तो फिलाल मैंने नेट को आफ कर रखा है जिसके वसे कोई रिजल्ट यहां पे नहीं आ रहा है क्योंकि नोटिविक्शन और कॉलिंग की प्रॉल्म जाती है वीडियो सुट करते टाइम इसल जो कि बहुत पहले आया था फिर हटा दे गया फिर आया फिर हटा आये गया और फिर से वापस आ गया है जिसका काम क्या है कि जब भी आपका कोई आइकां से उतर बिखड़ा हुआ है और आप चाहते हो कि मुझे वन वाइवन करके से मैनेज ना करना पड़े तो आपको जाता है तो अभी नहीं क्या फिर से करते है नहीं क्या अगें करते हैं अवे फोन फिक हो जब करेगा क्या और घुज जानः अब जाकर विद्हए तो आपको जादर ही साक और जीकक्र eine किया टो तो यहाँ पर मैं आपको COT से नहीं कह सकता है लेकिन नेक्ट वीडियो में आपको देने लोगे कि कैसे आप से चेक कर पाओगे क्या आपका गुडिक्स है या फिर FPC fingerprint का सपोर्ट है जिसके विए से आपको पदा चल पाए कि आपका गुडिक्स है तो वरकिंग है या नहीं या फिर FPC है तो वरकिंग है या नहीं तो सबसे बड़ी good news होती है FPC users के लिए क्योंकि हमें साहीं filter करता है जो प्रवल्मा क्रीट होता है वो गुडिक्स users के साथ ही होता है तो नेक्ट वीडियो का वेटर है जो कि take office पर या पर इस पर मिल सकता है तो दोनों को subscribe और notification email जरूर कर लें ओके यहां पर अगर हम camera के department पर आते हैं तो हरवरा की तरह यहां पर आपको portrait का option gap मिलता है और रहता है तो भी काम नहीं करता है तो कोई फायदा नहीं है है या नहीं है वाई काम करता है नहीं तो क्या फायदा तो आपको यहां पर GKM यूज करना होगा अपने portrait picture को click करने के लिए selfie को click करने के लिए जो भी आप यूज करना चाहते हो उसके लिए तो GKM आपको यह problem solve कर देता है उसके बाद यहां पर अंटूटू का score है वो मुझे थोड़ा सा कम लगा है latest वाले अंटूटू के वज़य से भी जो की score मिला है 8-8-7-1-7 का तो आपको होगे भाई यह तो काफी अच्छा score है यह काफी अच्छा score था जब हमारा अंटूटूटू का score था 7.2.2 लेकिन जब से 8.0.2 आया है तो काफी ज़्यादा बूस्ट करके score को दिखाता है तो यहां पर नॉर्मल score इसके लिए हो जाएगा करीब करीब नाइन के आसपास का score मिलता है वो नॉर्मल है तो आप कह सकते हैं को ठीक है बट उटना चानदा एडवांस नहीं है ठीक है old के compare के अनुसार तो overall आपको performance ठीक मिलती है बैट इवेगा भी आपको ठीक मिल जाती है लेकिन अगर आपको कमियाद लगती है आप improved करना चाहते हो तो आप पर जो करने लोगा चेंज करके improved कर पाऊगे यहां पर theme manager भी आपको पहले वाला ही मिलता है यहां पर custom पर आते हैं तो boot animation और boot audio भी आपको यहां पर देखने को मिल जाता है जिससे आप असानी से जो boot animation या boot audio भी चेंज कर पाऊगे यहां पर जो kernel भी फिलाल यूज किया गया है वह मैं आपको दिखा दू कि यहां पर यहां गया है carbon inrogal का तो आप चाहो तो यहां पर underground का या फिर है तो lineage OS का यूज कर सकते हों क्योंकि इसके पहले जितने भी मैंने आपको रिव्यू दिया है सब में lineage OS था उनकी बैटेवेगा मुझे काफ ज़्या पसंद आय थे और RAM management भी तो आप lineage OS का करनल यहां पर try कर सकते हो अपने रिस्क के ऊपर अथरज आपका bootloop मेले का था मुझे blame करो है तुने कहा था unroot करने को और मुझे bootloop टेखने को मिला तो आपने रिस्क पर करना क्योंकि समटाइम यह bootloop देता है unroot करते ताइम तो समटाइम सक्सेस्टों अबूट हो जाता है तो try and love okay तो नेक्ट वीडियो का अपडेट करो और इसके बाद बहुत सारे Android 10 के अपडेट आए वे जो के पेंडिंग है आज बीजी था इसके वज़ा से और कुछ आपको MIUI PRO के भी अपडेट मिलने वाला है जल्दी